इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने सारे मैसेजेस को एक बार में डिलीट करना चाहते हैं, सब मैसेजेस को वन टाइम में डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे करें। अब यहाँ पर आप देखें, ये हमारा मैसेजेस का ऐप है, ठीक है। अब अगर यहाँ पर हमें कोई भी मैसेज डिलीट करना है तो यहाँ पर हमें लॉन्ग प्रेस करना होता है और इस तरीके से सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। सेलेक्ट कर करके मैसेजेस डिलीट करने होते हैं। बट बहुत लोगों के हज़ार मैसेज होते हैं, किसी के 500 मैसेजेस होते हैं, किसी के कई हज़ारों मैसेज होते हैं। तो अगर वो सेलेक्ट करेंगे तो उन्हें घंटों लग जाएंगे सिर्फ सेलेक्ट करने में। आप चाहते हैं कि वन टाइम में सारे मैसेजेस डिलीट हो जाएं, तो मैं आपको एक बात बता दूं, आप डायरेक्ट आप इस मैसेजिंग ऐप से नहीं कर पाएंगे। आपको एक तरीका बताऊंगा, आप वहां से इसे कर पाएंगे। क्योंकि आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको कोई भी बल्क डिलीट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। लेकिन मैं आपको बताता हूं कैसे डिलीट करें। देखिए, यहाँ से आप बाहर निकल जाएं। अब देखिए आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। मेरे हिसाब से ज़्यादातर के पास ये एप्लीकेशन होगी ट्रू कॉलर, जिसके पास नहीं है वो प्ले स्टोर से निकाल दे, निकाल लें, इंस्टॉल कर लें। बहुत ही ट्रस्टेबल और बहुत ही आ, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सब जानते होंगे। देखिए वन बिलियन डाउनलोड्स है, ठीक है। तो आपको ट्रू कॉलर इंस्टॉल कर लेना है एंड इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ मैसेज मैसेजेस का ऑप्शन मिलेगा। देखिए पहले आपको लॉगिन भी करना होगा अपने नंबर से ट्रू कॉलर को, उसके बाद ही ये पेज आएगा। तो पहले लॉगिन कर लें, फिर यहाँ पर ये मैसेजेस के ऑप्शन पे आप क्लिक करें तो यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है एंड ये रहा इनबॉक्स क्लीनर, इस पर क्लिक करें एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन देखा clean up now, delete OTP, delete promotional messages, delete spam messages. तो ओटीपी है हमारे पास 1084, यानी 1000 ओटीपी के मैसेज आए हैं, प्रमोशनल मैसेज आए मैसेजेस आए हैं 243 और स्पैम मैसेजेस आए हैं 167। तो क्लीन अप नाउ पे क्लिक कर दें एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन से मैसेजेस है प्रीव्यू करके, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख जाएगा एंड यहाँ पर आप कंफर्म कर दें। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो आपसे ये पूछेगा, तो आप ट्रू कॉलर का इसे सेट कर दें, सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दें। बाद में आप इसे हटा लें, लेकिन अभी डिलीट करने के लिए हमें इसे डिफ़ॉल्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। देखिए क्लीनिंग स्टार्ट हो गई है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।